तो इस समय फिलहाल भारतीय टीम इंग्लैंड के खिलाफ में टेस्ट सीरीज खेल रही है। चार मैचेस हमने ऑलरेडी खेल लिए हैं। आखिरी मुकाबला धर्मशाला में खेला जाएगा। सीरीज भी हमने अपने नाम कर लिया rohit sharma की कप्तानी में तीन एक से अजय बढ़त हमने हासिल कर दी है। लेकिन इसके बाद खेला जाएगा आपका T20 world cup से ठीक पहले अगर इंडियन प्रीमियर लीग की बात करें and then T twenty world cup आएगा, इसमें कोई डाउट भी नहीं है। लेकिन भारतीय टीम के लिए एक अच्छी खबर नहीं आई है और सोशल मीडिया के जरिए आपको पता भी चल गया होगा कि match winner team India के मोहम्मद शमी, उनकी एंकल में प्रॉब्लम हुई थी during the world cup 2023 ODI world cup और उसके बाद उन्होंने उसकी सर्जरी अभी करवाई है लंदन में जाकर के। और खबर ये आ रही है कि उसे पूरी तरीके से हील अप होने में, यानी कि पूरी तरीके से ठीक होने में तीन से चार महीने का मिनिमम समय लग सकता है। यानी कि क्रिकेट मैदान पर आने के लिए मोहम्मद शमी को तीन से चार महीने का वक्त लगेगा और तब तक आपका T20I world cup जो है वो निकल जाएगा। ये आप मान करके चलें कि T20I world cup में मोहम्मद शमी अब भारतीय टीम के लिए खेलते हुए नहीं नजर आएंगे और ये भारतीय टीम के लिए झटका है। हालांकि ओडीआई WORLD CUP में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रहा था शमी का, लेकिन T20I world cup में कई बार मोहम्मद शमी स्पेल में बड़े महंगे भी रहे हैं, चाहे वो 2021 की बात कर ले, 2022 में भी उनका कोई बहुत आ, ऐसा नहीं कहूंगा कि आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस था, लेकिन वो छह चैंपियन गेंदबाज, इसमें कोई शक नहीं। हो सकता है कि उस फॉर्मेट में अब तक बहुत ज़्यादा उनको मतलब आप कहेंगे कि वो सक्सेस नहीं मिल पाया, लेकिन अगर वो फिट होते तो ज़रूर T20I world cup 2024 में भी पिक किए जाते और करना भी चाहिए था मैनेजमेंट के द्वारा। लेकिन अब जो खबर आ रही है वो यही है कि मोहम्मद शमी जो हैं वो अब WORLD CUP से बाहर हो चुके हैं और ऐसे में आपको नए विकल्प की तलाश करनी पड़ेगी। मेरे ख्याल से मोहम्मद सिराज आपके पास में होंगे, इसके अलावा देखें तो अर्शदीप सिंह आपके पास में, जसप्रीत बुमराह है, तो तीन तेज गेंदबाज तो आपके पास में हैं। अर्शदीप सिंह I hope कि अच्छा परफॉर्मेंस करें, आकाशदीप भी एक अच्छे विकल्प है, हालांकि टेस्ट मैचेस में उन्होंने ज़्यादा अच्छा उन्होंने किया है, तो ये है। लेकिन शमी के नहीं होने का नुकसान तो TEAM INDIA को जरूर उठाना पड़ेगा। एक्सपीरियंस गेंदबाज हैं और वेस्ट इंडीज जैसे कंडीशन में, यूएसए जैसे कंडीशन में मोहम्मद शमी, उनके कटर्स जो हैं वो बहुत इफेक्टिव हो सकते थे, उनके स्लोअर्स वन बहुत इफेक्टिव हो सकते थे। लेकिन अब देखते हैं कि भारतीय टीम किस विकल्प के तौर पर किन प्लेयर्स को पिक करती है, लेकिन शमी का नहीं होना मेरे ख्याल से TEAM INDIA के लिए बड़ा झटका है। आपको क्या लगता है, आप हमें कॉमेंट करके जरूर बताइएगा।